तो दोस्तों, आपने यूट्यूब पर इस तरह की वीडियो ज़रूर देखे होंगे जिनमें ऑटो कैप्शन लगा हुआ रहता है, जिनकी वजह से ये सब वीडियो इतना अट्रैक्टिव लगता है कि इनमें लाखों में व्यूज़ आता है। तो आपने इस वीडियो में क्लिक किया है मतलब आप भी अपनी वीडियो के लिए इस तरह की ऑटो कैप्शन जनरेट करना चाहते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो आज मैं आपको कोई ऐसा एप्लीकेशन या वेबसाइट नहीं बताऊंगा जिसमें आप जितना चाहे Unlimited auto caption generate कर सकते हैं, आपको कभी सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा।
ये क्या बात ये क्या बात करता है यार?
असल में ऐसा वेबसाइट या ऐप है ही नहीं। आज के इस वीडियो में मैं आपको वो तरीका बताऊंगा जिनकी मदद से आप कोई भी पेड एप्लीकेशन को ऑटो कैप्शन जनरेट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। और मैं सालों से अपनी शॉर्ट चैनल के लिए ऑटो कैप्शन जनरेट कर रहा हूँ ये सब एप्लीकेशन को यूज़ करके, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो पहले आप मेरा शॉर्ट चैनल का एक वीडियो देख लो।
क्या आपको पता है ये अजीब सी दिखने वाली चीज क्या है? दरअसल ये एक बड़ा ही मजेदार माइक्रोस्कोपिक व्यू है एक साधारण मास्क का। इससे पता चलता है कि माइक्रोस्कोपिक स्तर पर चीजें कितनी कॉम्प्लेक्स और अनोखी होती है।
तो दोस्तों, इतना कमाल का ट्रिक है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। आप डेफिनेटली इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करके जाओगे। तो ऑटो कैप्शन जनरेट करने के लिए मैं यूज़ करने वाला हूँ blink ऐप्स को। आप दूसरा पॉपुलर ऐप भी यूज़ कर सकते हैं, सारे ऐप में ये तरीका काम करेगा। तो आपको ज़रूरत पड़ेगा दो एप्लीकेशन की। तो पहला है वीडियो एडिटिंग ऐप्स, दूसरा है ऑटो कैप्शन जनरेट ऐप्स। तो एडिटिंग के लिए मैं यूज़ करूँगा वी एन ऐप को। आप अपना पसंदीदा वीडियो एडिटिंग ऐप यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप जिस भी एप्लीकेशन में अपना वीडियो एडिट करते हैं उसे ओपन करेंगे। फिर न्यू प्रोजेक्ट में जाके आपको जिस भी वीडियो का ऑटो कैप्शन जनरेट करना है वो वीडियो रेडी कर लेंगे। देख सकते हैं ये मेरा शॉर्ट वीडियो है जिसमें मैं आपको ऑटो कैप्शन जनरेट करके दिखाऊंगा। तो आपको एक बात का ज़रूर से ध्यान रखना है, आपको वीडियो एडिटिंग करने के बाद ही ऑटो कैप्शन जनरेट करना है। अगर आप ऑटो कैप्शन जनरेट करने के बाद वीडियो एडिटिंग करेंगे तो आपका वीडियो में ऑटो कैप्शन सही से नहीं लगेगा। तो एक बार आपका वीडियो कम्प्लीटली एडिट हो जाए, फिर आप ऐसे पिक्चर में क्लिक करेंगे, आप स्टिकर में जाएंगे और कोई भी एक शेप ले लेंगे इस तरीके से। फिर इस शेप को पूरा वीडियो में कवर कर देंगे। फिर आपको इसके कलर में जाके ग्रीन कलर को सिलेक्ट करना है। अगर आपको ये ऑप्शन ना मिले तो आप ग्रीन कलर का इमेज डाउनलोड करके इसमें लगा सकते हैं। फिर इस ग्रीन को पूरा वीडियो में कवर कर देना है। इसके बाद आपको इस वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेना है। तो वीडियो एक्सपोर्ट करने के बाद आपको आपका ऑटो कैप्शन ऐप को ओपन करना है। तो मैं जैसे कि बिलिंग ऐप्स को ओपन कर लिया है। नीचे आपको प्लस का आइकन मिलेगा जिसमें आप क्लिक करेंगे। ऊपर ही आपको ऑटो कैप्शन का ऑप्शन मिलेगा जिसमें क्लिक करके आपको वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है। वीडियो का जो भी लैंग्वेज है वो आप सर्च करेंगे, जैसे मेरा hindi है। लैंग्वेज सेलेक्ट करने के बाद ऊपर आप डन पे क्लिक करेंगे। नीचे आपको ऐड hindi कैप्शन का ऑप्शन मिलेगा जिसमें आप क्लिक करेंगे। क्लिक करते आपके वीडियो में ऑटो कैप्शन लगना स्टार्ट हो गया है। आप दो से तीन मिनट वेट करेंगे तो आपका वीडियो का लेंथ जितना ज़्यादा होगा आपका ऑटो कैप्शन जनरेट होने में उतना समय लग सकता है। तो जब तक वीडियो में ऑटो कैप्शन लग रहा है, तब तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं। तो जैसे कि मेरे वीडियो में ऑटो कैप्शन लग गया है, आप देख सकते हैं कितना बढ़िया तरीके से hindi में ऑटो कैप्शन जनरेट हो गया है। तो अगर आपको इसका स्टाइल चेंज करना है तो नीचे आपको स्टाइल का ऑप्शन मिलेगा। उससे पहले आपको ऑटो कैप्शन बिल्कुल सही से चेक कर लेना है, आपका वर्ड के साथ आपका कैप्शन बिल्कुल सही से लगा है कि नहीं। और अगर कुछ वर्ड आपके कैप्शन में गलत आ जाए तो आप एडिट टेक्स्ट पे क्लिक करके वर्ड को इस तरीके से चेंज कर सकते हैं और सही वर्ड लिख सकते हैं। उसके बाद आपको स्टाइल का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें क्लिक करके आप अपना कैप्शन का कौन सा स्टाइल रखना चाहते हैं वो सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारा स्टाइल दिया हुआ है, आप अपना मर्जी के हिसाब से कोई भी कैप्शन स्टाइल चूज कर सकते हैं। तो आपने यूट्यूब पर जितने तरह की कैप्शन स्टाइल देखे हैं वो सब आपको इस जगह पर मिल जाएगा। आप अपने हिसाब से आपको जो भी स्टाइल का कैप्शन रखना है उसे रख सकते हैं। तो जैसे कि मुझे ये पहला वाला ही अच्छा लग रहा है तो मैं इसे रखूँगा। फिर आपको साइड में फ़ॉन्ट का ऑप्शन मिलेगा, तो आप अपने कैप्शन में कौन सा फ़ॉन्ट रखना चाहते हैं वो रख सकते हैं। फिर आपको साइड में स्टाइल का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आप टेक्स्ट का कलर, फ़ॉन्ट साइज, अलाइनमेंट सब कुछ सेट कर सकते हैं। फिर आपको साइड में स्ट्रोक का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आप स्ट्रोक कलर फिल कर सकते हैं, कलर का थिकनेस सेट कर सकते हैं। फिर साइड में आपको बैकग्राउंड का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आप बैकग्राउंड सेट कर सकते हैं और बैकग्राउंड का कोई भी कलर सेट कर सकते हैं। नीचे बैकग्राउंड का रेडियस सेट कर सकते हैं अपने हिसाब से। फिर साइड में आपको शेडो का ऑप्शन मिलेगा, आप चाहे तो अपना कैप्शन में शेडो सेट कर सकते हैं। फिर आपको हाईलाइट का ऑप्शन मिलेगा, हाईलाइट में कौन सा कलर देना चाहते हैं वो सेट कर सकते हैं। और फॉर्मेट में जाके आप मल्टीपल वर्ड या सिंगल वर्ड पर लाइन सेट करना चाहते हो वो सेट कर सकते हैं, वो आप अपने हिसाब से कर लेना। फिर आपको साइड में एनिमेशन का ऑप्शन मिलेगा, आपका कैप्शन में जो भी एनिमेशन रखना है वो आप रख सकते हैं। फिर आपको एनिमेशन में नीचे एक्टिव वर्ड का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आप क्लिक करेंगे तो आपको बहुत सारा ऑप्शन मिल जाएगा, जिसमें आप बैकग्राउंड कलर भी चाहे तो वो सेट कर सकते हैं, उसका रेडियस सेट कर सकते हैं। बेसिकली आपको इस ऐप में अपना ऑटो कैप्शन को कस्टमाइज़ करने का फुल आज़ादी है, आप अपने हिसाब से अपना ऑटो कैप्शन सेट कर सकते हैं। तो आप अपने हिसाब से ऑटो कैप्शन को सेट करने के बाद राइट पे क्लिक करेंगे, फिर आपको इस बॉक्स में क्लिक करके इसे फुल स्क्रीन कर लेना है इस तरीके से। और ऊपर से आपको नोटिफिकेशन बार में जाके अपना फ़ोन का स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर देना है। जैसे कि मेरा स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन है तो हर एक फ़ोन में अभी स्क्रीन रिकॉर्डिंग होता है नोटिफिकेशन बार में, या किसी किसी फ़ोन में सेटिंग में होता है। आप अपना फ़ोन का स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर लेंगे, फिर आके इस वीडियो को शुरू से प्ले करेंगे।
क्या आपको पता है ये अजीब सी दिखने वाली चीज़ क्या है? दरअसल ये एक बड़ा ही मज़ेदार माइक्रोस्कोपिक व्यू है एक साधारण मास्क का। इससे पता चलता है कि माइक्रोस्कोपिक स्तर पर चीज़ें कितनी कॉम्प्लेक्स और अनोखी होती है।
तो जैसे कि मेरा ऑटो कैप्शन का स्क्रीन रिकॉर्डिंग हो गया है। अब आपको इस ऐप से बाहर आ जाना है। अब आपको फिर से वीडियो एडिटिंग ऐप्स में जाना है, अपना प्रोजेक्ट को दोबारा से ऑन करना है। फिर ऊपर का जो ग्रीन स्क्रीन आपने सेलेक्ट किया था उसे डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद फिर से आप इस पिक्चर में क्लिक करके आपने जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग किया है उसे आप इस जगह पर इंपोर्ट कर लेंगे। ओपन करने के बाद आपका कैप्शन जहाँ पर शो हो रहा है उतना हिस्सा को आपको क्रॉप कर लेना है। क्रॉप करने के बाद आपको कैप्शन को जहाँ पर भी शो करना है उस जगह पर आप इसे सेट कर देंगे। फिर कैप्शन जहाँ से शुरू हो रहा है उसका आगे का खाली हिस्सा आप कट कर देंगे। कट करके उसे आप डिलीट करके कैप्शन को पहले से स्टार्ट कर देंगे। फिर आप इस स्क्रीन रिकॉर्डिंग को क्लिक करके नीचे आप क्रोमा की का ऑप्शन आपको मिलेगा जिसमें आप जाएंगे और इस ग्रीन स्क्रीन को रिमूव कर देंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मेरा ग्रीन स्क्रीन सक्सेसफुली रिमूव हो गया है। अब मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ हमारा ऑटो कैप्शन सही से जनरेट हुआ है कि नहीं।
क्या आपको पता है ये अजीब सी दिखने वाली चीज़ क्या है? दरअसल ये एक बड़ा ही मज़ेदार माइक्रोस्कोपिक व्यू है एक साधारण मास्क का। इससे पता चलता है कि माइक्रोस्कोपिक स्तर पर चीज़ें कितनी कॉम्प्लेक्स और अनोखी होती है।
और एकदम सही तरीके से जनरेट हो गया है। तो इस तरीके से आप प्रीमियम से प्रीमियम ऐप को यूज़ करके इस तरीके से ऑटो कैप्शन जनरेट कर सकते हैं। तो वीडियो को समझने में आपको कहीं पर भी प्रॉब्लम आया है तो आप मुझे कमेंट पर, और अगर आपको डिटेल्स में जाना है तो इंस्टाग्राम पर मैसेज करके पूछ सकते हैं। तो गाइस अगर आपको फ्री में अपने वीडियो एडिटिंग के लिए मोशन बैकग्राउंड चाहिए तो आप इस वीडियो को क्लिक करके देख सकते हैं।